स्वागत है आपका अपनी चैनल आरोग ये इंडिया में दोस्तों अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और जो बैल आइकन आपको दिख रहा है उसको प्रेस ज़रूर करें सही समय पर खाना खाना बहुत जरूरी है लेकिन इससे भी ज्यादा जरूरी है पोशक तत्वों से भरपूर खाना खाना वहीं कुछ लोग भूग ना लगने से भी परिशान रहते हैं जिससे शारीर कमजोरी आने लगती है जिससे रोग प्रतिरोधक्षमता पर बुरा असर भी पढ़ना शुरू हो जाता है इसी कमई को पूरा करने के लिए आज हम आपको कुछ घरेलू नुस्के बताएंगे जिनकी मदद से आप अपनी भूग को आराम से उजागर कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं हरे धनिये के रस के बारे में एक चमच हरे धनिये के रस में थोड़ा सा नमक और नीम्बू का रस मिला लीजिए इससे आपको भूग लगना शुरू हो जाएगी अगर आपको बिल्कुल भूग नहीं लगती हैं तो आप खाना खाने से आदा घंटा पहले अद्रक के तुकड़े में थोड़ा सा नमक लगा कर खालें इससे आपकी भूग उजागर होने लगेगी सलाब में मूली, काली मिर्च और नमक मिला कर खाएं इससे आपका इम्म्यून सिस्टम भी मजबूत होगा और धीरे धीरे आपकी भूग भी बढ़ने लगेगी गुड के साथ काली मिर्च का सेवन करने से भी भूग बढ़ने में आसानी होती है जितना ज्यादा हो सके अपने खाने में काली नमक का इस्तमाल करें काली नमक से पाचन करिया मजबूत होती है उसमें सुधार होता है और ये भूग बढ़ाने में भी बहुत मददगार साबित होता है तो दोस्तों अगर आप भूग ना लगने से परेशान है तो हमारे बताय हुए इन नुस्खों को ज़रूर अपना कर देखें हेल्दी हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग ये इंडिया सुध भारत की सुध परंपरा को धन्यवाद